हेलो गाइस, आज हम इस Python के मॉड्यूल में देखेंगे कि डेट एंड टाइम मॉड्यूल क्या होता है। देखिए, एक डेट एंड टाइम मॉड्यूल भी होता है, उसके थ्रू आप टाइम गेट कर सकते हैं, डेट गेट कर सकते हैं, आप आवर्स गेट कर सकते हैं, सेकंड गेट कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस ये डेट एंड टाइम मॉड्यूल अपने को क्या करेगा, देगा। तो डेट एंड टाइम में क्या क्या फंक्शंस है, क्या क्या लॉजिक है, वो सारी चीजें हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, और जिससे आप डेट एंड टाइम के थ्रू कभी अपने प्रोजेक्ट में टाइम को दिखा पाए, डेट को दिखा पाए, इस लॉजिक को हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, डेट एंड टाइम मॉड्यूल के फंक्शंस को देखते हैं कि कौन-कौन सा function date and time module देता है, उसके प्रोसेस से हम उसको क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए सबसे पहले Python में डेट्स कैसे गेट करेंगे। देखिए तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे इंपोर्ट डेट एंड टाइम करना है। Date and time module in build module है, बिल्ट इन मॉड्यूल है, पहले से बना हुआ मॉड्यूल है ये भी। देखिए ये डेट्स ऑब्जेक्ट्स अपने को रिटर्न कर देता है। अब डेट ऑब्जेक्ट्स में क्या क्या मिलता है, देखिए मैं यहाँ पे बताता हूँ। यहाँ पे देखिए एक्स नाम की एक वैल्यू ली और यहाँ पे इक्वल टू क्या, डेट टाइम, यहाँ पे डेट एंड टाइम मॉड्यूल है और उसके अंदर भी एक डेट एंड टाइम नाम क्या क्लास बनी हुई है, ऑब्जेक्ट्स बनी हुई है, उसके अंदर से आप एक नाउ फंक्शन को क्या कर रहे हो, कॉल कर रहे हो। देखिए यहाँ पे जो नाउ फंक्शन है वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। नाउ फंक्शन यहाँ पे क्या करता है, आपको करंट डेट टाइम आवर सब निकाल के क्या करेगा, देगा। तो यहाँ पे क्लियर ध्यान रखिएगा कि इंपोर्ट डेट एंड टाइम, देखिए यहाँ पे इंपोर्ट डेट एंड टाइम तो मैंने बोल्ड करके लिख रखा है कि ये आपको इंपोर्ट ही करना है, और जब आपको प्रोग्राम बनाना है तो इतना सा प्रोग्राम है जो मैं आपको क्लियर करता हूँ। Import date and time module आप पेज के ऊपर रखेंगे, फिर आप कोई भी वेरिएबल लीजिए, यहाँ पे डेट एंड टाइम को यूज करिए जो यहाँ पे आपने पास किया, उसके अंदर डेट एंड टाइम नाम का एक ऑब्जेक्ट है और उसके थ्रू आप नाउ फंक्शन को क्या करेंगे, कॉल करेंगे। ये डेट एंड टाइम मॉड्यूल है, ये इसके अंदर बना हुआ एक डेट एंड टाइम क्या है, ऑब्जेक्ट है, उसके थ्रू नाउ फंक्शन को आप क्या कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं। ये आपको क्लियर कर देता हूं कि ये आपको करंट टाइम निकाल के दे देगा कि आपके सिस्टम का करंट टाइम डेट क्या है, वो सारी चीजें रिटर्न करेगा। तो एक बार हम क्या करते हैं, इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं जिससे आप डेट एंड टाइम को समझ पाए कि मैं डेट एंड टाइम के थ्रू करंट डेट या टाइम कैसे गेट करूंगा। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। देखिए देखिए मैंने यहाँ पे डेमो डॉट पी वाई नाम की फाइल बना रखी है। अब इसके अंदर आपको सबसे पहले इंपोर्ट करना है डेट टाइम करके, Datetime Module है। अब इसके थ्रू ही सारा लॉजिक लगने वाला है। तो चलिए मैं क्या करता हूँ, आपको करंट डेट एंड टाइम क्या करता हूँ, रिटर्न करके दिखाता हूँ। आपको डेट एंड टाइम को यूज करना है, साथ में डेट एंड टाइम एक बार और, क्योंकि इस मॉड्यूल के अंदर ये क्लास ऑब्जेक्ट बनी हुई है, क्लास का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, फिर उसके थ्रू आप नाउ फंक्शन को क्या कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे प्रिंट एक्स करूंगा तो आपके सामने करंट डेट और टाइम दिख जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रन करता हूँ एक बार, जिससे आप समझ पाए कि आपके सामने डेट एंड टाइम क्या हो रहा है, आ रहा है। एक बार देखिए मैं यहाँ पे, चलिए क्लियर स्क्रीन ऑलरेडी है, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ फाइल को। देखिए देखिए यहाँ पे एरर आ रहा है, नो मॉड्यूल डेट टाइम। अब देखिए क्या गलत लिखा है ये हम देख लेते हैं। यहाँ पे डेट की स्पेलिंग गलत है, देखिए यहाँ पे डेट।
डेट टाइम आपको लिखना था, यहाँ भी आपको सही करना है, यहाँ भी आपको सही करना और एक बार आप यहाँ पे क्या करेंगे, रन करेंगे, क्लियर स्क्रीन करके। देखिए मैं एक बार रन करता हूँ, ये आपका देखिए अभी की डेट एंड टाइम क्या कर रहा है, रिटर्न कर रहा है। देखिए जो आपके सिस्टम की डेट है और जो टाइम है वो आपके सामने क्या हो रही है, रिटर्न हो रही है। देखिए और क्या टाइम चल रहा है वो भी आपको क्या कर रहा है, क्लियर कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए इससे आप मैच कर लीजिए, सेम टाइम आपके पास क्या हो रहा है, आ रहा है। बस देखिए यहाँ पे सोलह बज के क्या कर रहा है, बत्तीस मिनट दे रहा है। तो वो जो इसका टाइम है, फॉर्मेट है, वो कैसे चेंज होगा वो मैं आपको क्लियर करूंगा कि आपको 24 आवर्स के अकॉर्डिंग चाहिए और 12 आवर्स के अकॉर्डिंग चाहिए, तो कैसे आप गाइड करेंगे, ये सारे लॉजिक्स को क्लियर करूंगा। तो सबसे पहला जो फंक्शन था वो क्लियर होना चाहिए कि import date and time x date and time dot date and time dot now क्या करता है, करंट टाइम अपने को करंट डेट के साथ में रिटर्न कर देता है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपको क्या करना है, क्लियर लॉजिक है कि अपने को कोई डेट टाइम और मंथ अगर आपको मिलता है, जैसे डेट मिला, ईयर मिला, मंथ मिला, उसको कन्वर्ट करना है डेट एंड टाइम के हेल्प से, तो वो आप क्या लॉजिक लगाएंगे, देखिए वो यहाँ पे लिखा हुआ है। आप क्या करेंगे, x equal to date and time dot date and time. अब इसके अंदर तीन पैरामीटर पास करेंगे, पहला होगा ईयर, दूसरा होगा आपका मंथ और तीसरी होगी डेट। जैसे ही आप इस पैरामीटर को पास करेंगे और प्रिंट एक्स करेंगे तो ये जो है ये एक ईयर के फॉर्मेट में चेंज हो जाएगा। अब पूरा कॉम्बिनेशन बना हुआ आएगा आपका डेट का, पूरे कॉम्बिनेशन में आपके पास ईयर आएगा, मंथ आएगा, डे आएगा, पूरे कॉम्बिनेशन में डेटा आपके पास क्या होने वाला है, रिटर्न होने वाला है। तो एक बार हम इसको प्रैक्टिकली करते हैं। देखिए तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, बहुत सिंपल लॉजिक है, आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ। चलिए date dot date and time function, function भी बना हुआ है देखिए इस नाम से, और इसके अंदर तीन पैरामीटर, जैसे मैंने ये वैल्यू दी ईयर की, और ये वैल्यू दी मंथ की, और ये वैल्यू दी मैंने डेट की। अब देखिए मैं इसको यहाँ पे क्या करता हूँ, रन करता हूँ, जिससे आप समझ जाएं कि क्या आंसर आने वाला है। देखिए मैं यहाँ पे क्लियर स्क्रीन करता हूँ और एक बार इसको रन करता हूँ, तो देखिए आपका एक लॉजिक में बन गया, एक डेट आपके पास आ गई ईयर मंथ के साथ में, जो आपके सामने क्या हो रही है, रिप्रेजेंट भी हो रही है, मतलब डे भी, डेट भी आया, मंथ भी आया, ईयर भी आया, ये आपके सामने क्या हो रहा है, मिल रहा है। तो आप देखिए डेट एंड टाइम मॉड्यूल के थ्रू आप डेट पे काम कर सकते हैं, ये पूरे लॉजिक्स को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखिए और भी फंक्शन देख लेते हैं कौन सा है। देखिए एक बार देखिए कुछ यहाँ पे सिंबल्स आप यूज कर सकते हैं। सिंबल्स क्या रिटर्न करता है, यहाँ पे देखिए इस फंक्शन को यूज करना पड़ेगा। मान लीजिए आपने कोई डेट एंड टाइम को गेट किया, उसके अंदर से केवल आपको ईयर गेट करना है, या केवल आपको क्या करना है, मंथ गेट करना है। अब देखिए मंथ में अगर बी करते हैं तो आपको शॉर्ट फॉर्म में मंथ मिलेगा, अगर कैपिटल बी करते हैं तो ये देखिए पूरे मंथ का नाम मिलेगा, अगर आप एम लिखते हैं तो मंथ का नंबर मिलेगा, अगर आप वाई लिखते हैं तो वाई में क्या होगा, ईयर, अगर आप स्मॉल वाई लिखते हैं तो ईयर शॉर्ट फॉर्म में आएगा, मतलब जैसे 2018 है तो केवल 18 ही देगा, शुरू के दो डिजिट को कट कर देगा। वाई कैपिटल लिखेंगे तो पूरा पूरा ईयर दिखेगा। अगर एच आप कैपिटल में लिखेंगे तो आपका आवर्स क्या हो रहा है, 24 आवर्स में काउंट होगा। अगर आई लिखेंगे आप कैपिटल में तो ये आपके 12 आवर्स के अकॉर्डिंग काउंट होगा। अगर आप पी स्मॉल में लिखेंगे तो पीएम और एएम आपको दिख जाएगा। अगर आप एम लिखेंगे तो एम में आपको मिनट्स पता चल जाएंगे कि कौन सी मिनट्स चल रही है आपके। अगर एस लिखेंगे तो ये आपको सेकंड दे देगा। देखिए ये पैरामीटर है S T R F time के। S T R F time function है जो आपको क्या कर सकता है, पर्टिकुलर एक वैल्यू रिटर्न कर सकता है। देखिए इसके Practical को समझिए तब आपके सामने क्या होगा, क्लियर होगा। देखिए यहां पे मैंने प्रैक्टिकली बना रखा है कि मैंने क्या किया, current date and time get किया और फिर मैंने कहा कि मुझे उसके अंदर से ईयर चाहिए। कैपिटल वाई का मतलब देखिएगा क्या था, कैपिटल वाई आपको पूरा देगा कि कौन सा ईयर है। देखिए यहाँ पे आप नोटिस करिए कैपिटल वाई क्या करेगा, 2018 आपको रिटर्न कर देगा। तो ईयर पूरा अगर स्मॉल करेंगे तो 2018 की जगह 18 ही आएगा आपके पास। तो ये एक एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल्स को हम क्या करते हैं, समझते हैं, और जिससे आप इसको क्या कर पाए, इंप्लीमेंट कर पाए। ये सिंबल्स फिक्स सिंबल है, इसकी जगह आप और कोई सिंबल्स यूज नहीं कर सकते। ये डेट एंड टाइम के बने हुए सिंबल्स हैं। तो एक बार मैं इसको क्या करता हूं, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाता हूं, कुछ सिंबल्स आपके सामने अप्लाई करके दिखाता हूं जिससे डेट एंड टाइम को आप समझ पाए और अप्लाई कर पाए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए इसी लॉजिक पे देखते हैं। देखिए ये लॉजिक बना हुआ है, तो इस लॉजिक को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। देखिए मैंने एक एम नाम का वेरिएबल लिया, एक्स पे लॉजिक लगाना है, S T R F time करके फंक्शन का नाम है, और इसके अंदर आपको पहले परसेंटेज और फिर बताना है कि क्या गेट करना है। तो मैंने वाई पास किया और आप यहाँ पे प्रिंट करिए एम को। तो एम में आपको क्या मिलने वाला है कि कौन सा ईयर है जो अभी चल रहा है वो अपने को रिटर्न होगा और वो भी ईयर पूरा आएगा, 2018 या 2021 जो भी चल रहा है वो आपके सामने मिल जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये आपको ईयर रिटर्न कर रहा है। अगर आप स्मॉल वाई करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, 2000 जो 21 चल रहा है वो 21 ही लिखा हुआ आएगा, मतलब आगे ये दो डिजिट हट जाएंगे। देखिए यहाँ पे 2 1 आपके सामने आ रहा है। अगर आप यहाँ पे बी लिखेंगे तो क्या आएगा, आप एक बार देखिएगा, मैं आपको क्लियर कर रहा हूं। जैसे मैंने बी लिखा तो एपीआर मतलब अप्रैल चल रहा है तो इसको शॉर्ट फॉर्म में दिखा देगा। अगर आप कैपिटल बी लिखेंगे तो देखिए आंसर क्या आने वाला है, आपके सामने क्लियर हो जाएगा कि अप्रैल पूरा लिखा हुआ आएगा। अगर आप एम लिखेंगे तो क्या आएगा, देखिए कैपिटल एम था, मैं कैपिटल एम करता हूं यहाँ पे और हिट करता हूं तो ये आपको अभी का मिनट बता रहा है कि क्या मिनट चल रहे हैं। अगर एस लिखेंगे तो आपको क्या दिखाएगा, सेकंड दिखाएगा। तो आप यहाँ पे आप लॉजिक इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखिए और भी सिंबल्स थे, आप सिंबल्स के अकॉर्डिंग लॉजिक को इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि क्या सिंबल थे उसके अकॉर्डिंग क्या आंसर आया। जैसे एच में क्या देगा, अब चलिए देखिए मैं एच यूज करके दिखाता हूं। मैं यहाँ पे कैपिटल एच यूज करके दिखाता हूं। अभी जो आपका आवर्स आएगा वो आएगा 24 आवर्स के अकॉर्डिंग। देखिए मैं यहाँ पे रन करता हूं तो 16 आ रहा है, मतलब 16 मतलब यहाँ पे देखिए चार बज के अड़तीस मिनट हो रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग वो सोलह बज के, जैसे आप रेलवे स्टेशन पे दिखते हो तो सोलह बज के अड़तीस मिनट पे आने वाली है या बारह बज के चालीस मिनट पे आने वाली है, तो वो ट्वेंटी फोर आवर्स के अकॉर्डिंग चलता है टाइम वहाँ पे।
अब अगर आपको 12 आवर्स के चाहिए तो आप यहाँ पे आई का यूज करिए, कैपिटल आई का देखिए, और यहाँ पे रन करिए तो अभी आपको चार दिखा रहा है, मतलब अब ये एक्चुअल में 12 आवर्स के अकॉर्डिंग आंसर आपके सामने रिटर्न कर रहा है। तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि हमने करंट डेट एंड टाइम कैसे गेट किया। उस करंट डेट एंड टाइम में अगर आपको पर्टिकुलर एक ही डेटा चाहिए तो आप कैसे करेंगे। आप इसको बार बार अलग अलग यूज करके अलग अलग डेटा गेट कर सकते हैं, मगर आपको वो सिंबल्स पता होने चाहिए कि वो सिंबल्स क्या होते हैं, उन सिंबल्स के अकॉर्डिंग आउटपुट क्या आने वाला है। और अगर आपके पास कोई थ्री पैरामीटर्स हैं तो तीन पैरामीटर्स को आपको डेट में कन्वर्ट करना होगा तो क्या लॉजिक लगाएंगे। ये पूरा प्रोसेस आज हमने क्या किया, क्लियर किया इस पार्ट में। तो डेट एंड टाइम मॉड्यूल आपके सामने ये रिटर्न करता है कि आप डेट को देख सकते हैं, डेट को प्रिंट करा सकते हैं, उसके अंदर से सिंबल पास करके आप उसके फॉर्मेट को चेक कर सकते हैं, आप उसके आवर्स को चेक, चेक कर सकते हैं, आप उसके मिनट को गेट कर सकते हैं, डेज गेट कर सकते हैं, ईयर गेट कर सकते हैं। ये सारे लॉजिक्स उसके अंदर बने हुए हैं। तो आप एक एक करके सिंबल्स यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपके सामने आउटपुट आ जाएगा। तो अभी के पार्ट में क्लियर है कि डेट एंड टाइम मॉड्यूल क्या करता है और कैसे डेटा को रिटर्न करता है। Thank you so much guys.